नमस्कार मैं हूं मिनाक्षी गुपता और आप देख रही हैं SPN 9 News भटेंडा निगम चुनाव में 50 सीटों के नतीजे आ चुके हैं कॉंग्रिस को 43 सीटे मिली हैं मैं अकाली दल को 7 सीटों पर जीत हासिल हुई है बीजेपी और आम अद्मी पार्टी अपना खाता भी नहीं खोल पाई हैं इसके अलावा वाड नमबर एक से वित मंत्री मनप्रीज सिंग बादल के खास नेता टेहल सिंग संदू की पतनी मंदीब कौर को 25 वोटों से हरा कर अकाली दल की प्रत्याशी अमंदीब को और विजेता बनी है निगम चुनाव में इस बार कॉंग्रिस को मिली बड़त के कारण अब निगम में 53 साल बाद कॉंग्रिस का मेयर बनेगा मेयर की दोड में सबसे पहले वाट नमर 48 से जीते कॉंग्रिस नेता जगरूप सिंग गिल का नाम सामने आ रहा है आला कि कॉंग्रिस पार्टी की तरफ से अभी या चुनाव से पहले मेयर के बारे में किसी चेहरे का एलान नहीं किया गया मही भगता भाईका के वाट नमबर 10 से शीयत प्रत्याशी रगूविर सिंग ने आरोप लगाया कि वो काउंसिल चुराव में आसानी से जीत गए थे लेकिन विरोधी पक्ष की ओर से उन्हें विजेता सेटिफिकेट नहीं दिया गया वे तब तक अपने समर्थकों के साथ भगता नथाना रोड पर जाम लगा कर धरना लगाए बैठेंगे जब तक उनको इनसाफ नहीं मिलता बटिंडा के 224 वाटों में से 114 पर कॉंग्रिस के प्रत्याशी जीत हासिल कर चुके हैं जबकि 33 वाट पर शियत प्रत्याशी जीते हैं इसके अलावत जिले की नथाना काउंसिल में आपके तीन प्रत्याशी जीते हैं बाकी जगों पर आपका खाता नहीं खुला बीजेपी पूरे जिले में शूने पर ही सीमित रही बहुजन समाज पाटी को भाई रूपा में एक सीट पर जीत मिली है रामपुरा फूल तहसियल के अधीन आते पोठा गुरू के 11 वाटो पर कॉंग्रेस का कपचा रहा महीं अकाली बीजेपी आपका कोई भी प्रत्याशी जीत हासिल नहीं कर पाया भगता भाई का के 13 वाटो में से 9 पर कॉंग्रेस, 3 पर अकाली दल, 1 निर्देले दल प्रत्याशी ने जीत हासिल की गाउ मलूका में 11 में से 9 पर कॉंग्रेस, 2 पर अकाली दल के प्रत्याशी जीते हैं भायरूपा में 13 में से 8 कॉंग्रेस, 4 अकाली दल और 1 बहुजन समाज पार्टी का प्रत्याशी जीत पाया है। महराज के 13 में से 10 कॉंग्रेस, 1 अकाली और 2 आजाद प्रत्याशी जीत हासिल की। सब तहसिल मोड मंडी के 17 में से 13 पर कॉंग्रेस, 1 अकाली दल, 3 आजाद प्रत्याशी जीत प्रत्याशी जीत प्रत्याशी जीत है। गोनियाना के 13 में से 7 पर कॉंग्रेस, 6 आजाद प्रत्याशी जीत है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है, तो इसे लाइक, शेर और कमेंट जरूर करें, साथ हमारे चैनल SPN 9 News को भी जरूर सब्सक्राइब करें।